नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे वरद लक्ष्मी माता की कथा। इसके पहले वीडियो में मैंने आपको व्रत लक्ष्मी का व्रत कैसे करना चाहिए, इसके क्या नियम होते हैं, यह सारी जानकारी विस्तार से दी है। प्लीज आप उसे जरूर चेकआउट करें, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में अवश्य दे देंगे। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं कि जानकारी के लिए सूक्ष्म तरीके से पूजन विधि बता देते हैं। मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि को वर लक्ष्मी जयंती मनाई जाती है और श्रावण पूर्णिमा से पहले जो शुक्रवार आता है उसी शुक्रवार को वर लक्ष्मी का व्रत किया जाता है। इस व्रत को करने से माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है, घर में सुख समृद्धि और संतान की प्राप्ति होती है। और यदि इस व्रत को पति और पत्नी दोनों साथ में मिलकर करते हैं और माता लक्ष्मी का विधि विधान से पूजन करते हैं तो उनकी मनोकामनाएं जल्द पूर्ण होती हैं। दोस्तों, इस व्रत को करने के लिए आपको सुबह सवेरे जागना चाहिए, घर की साफ सफाई करके घर के पूर्व स्थान यानी कि ईशान कोण में एक पूजा स्थल बनाना चाहिए और इसे गंगा जल आदि से पवित्र करके वर लक्ष्मी व्रत की पूजा गणेश जी का ध्यान करते हुए शुरू करना चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। और देवी माता लक्ष्मी की प्रतिमा पूर्व ईशान कोण में स्थापित करके पूजा स्थान पर एक चावल फैलाकर यानी उस पर अष्टदल कमल बनाकर उसके ऊपर कलश स्थापना करें और विधिवत पूजन करें। उसके बाद निराहार व्रत करके संध्या के समय सोलह श्रृंगार करने के बाद माता लक्ष्मी की विधिवत पूजन करें। फल फूल आदि अर्पित करके माता लक्ष्मी के श्री सूक्तम का पाठ अवश्य करना चाहिए और माता लक्ष्मी की आरती करें, प्रसाद वितरण करें और माँ लक्ष्मी की कथा अवश्य सुनें। तो इस तरीके से आप माँ वरद लक्ष्मी का पूजन करें और अपनी मनोकामना बोलते हुए माता लक्ष्मी को प्रणाम करें और क्षमा अवश्य मांगे। इस तरीके से आप विधिवत श्रद्धा भाव से पूजन करेंगे, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर अवश्य बनी रहेगी। माता वरद लक्ष्मी की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार ही एक बार मगध राज्य में कुंडी नाम का एक नगर था। ऐसी भी मान्यता है कि यह कुंडी नगर का निर्माण स्वर्ग से हुआ था। इस नगर में एक ब्राह्मणी नारी चारुमती अपने परिवार के साथ रहती थी। चारुमती एक कर्तव्यनिष्ठ नारी थी जो अपने सास ससुर एवं पति की सेवा करके माता लक्ष्मी जी की पूजन अर्चन किया करती थी। एक आदर्श नारी का जीवन व्यतीत करती थी। एक रात्रि को चारुमती को माँ लक्ष्मी स्वप्न में आकर बोली, चारुमती, तुम शुक्रवार को मेरे निमित्त मात्र वर लक्ष्मी का व्रत किया करो।
और इस व्रत के प्रभाव से तुम्हारी मन वांछित फल की प्राप्ति होगी। अगले सुबह चारुमती ने माँ लक्ष्मी द्वारा बताए गए वरलक्ष्मी व्रत को समाज की अन्य महिलाओं में भी विधिवत बताया और सबसे व्रत रखने का आग्रह किया और सभी के साथ में पूजन संपूर्ण किया। पूजन समाप्त होने के पश्चात सभी स्त्रियां कलश की परिक्रमा करने लगी। जैसा कि हर पूजन समाप्ति के बाद परिक्रमा का विधान बताया जाता है, तो इसी विधि को करते हुए सभी स्त्रियां कलश की परिक्रमा करने लगी। परिक्रमा करते समय सभी स्त्रियों के शरीर विभिन्न स्वर्ण आभूषणों से सज गए। उनके घर भी सोने के हो गए तथा उनके यहाँ जो हाथी घोड़े आदि पशु थे वह सभी आ गए। सभी स्त्रियां चारुमती की प्रशंसा करने लगी, क्योंकि चारुमती ने ही उन सभी को इस व्रत को करने के लिए कहा और इस व्रत की विधि भी बताई थी। और ऐसा भी माना जाता है कि इस व्रत की कथा और इसकी महिमा भगवान शिव ने माता पार्वती को भी कहा था और भगवान शिव ने माता पार्वती से यह भी कहा था कि इस व्रत की इतनी महिमा है कि इसकी कथा श्रद्धा भाव से सुनने मात्र से ही माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। सभी स्त्रियां व्रत करने के पश्चात फलाहार ग्रहण कर अपने घर सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करने लगी। जिस प्रकार माता लक्ष्मी ने चारुमती और उनकी सखियों की मनोकामना पूर्ण करी, इस व्रत को सुनने और करने वाली सभी स्त्रियों की माँ लक्ष्मी कृपा करें और उनके जीवन में सौभाग्य प्राप्ति का वर दें। तो यह थी माता वर लक्ष्मी के व्रत की कथा और महिमा। तो दोस्तों, यदि हमारी कथा आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.